दोस्तों, जीत के बाद भारत को मिली बड़ी खुशखबरी, Pakistan को लगा तगड़ा झटका, अफ्रीका भी परेशान। तो ऐसे में क्या कुछ है पूरी खबर की जानकारी, सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि team India T20 world cup जीते तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आज भारत और नीदरलैंड के बीच मुकाबला खेला गया, तो ऐसे में आपको बता दें कि ये मुकाबला बारह बजकर तीस मिनट पर सिडनी के मैदान पर खेला गया। और ऐसे में आपको बता दें कि इस मुकाबले में teamindia ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, तो वहीं ओपनिंग जोड़ी Rohit Sharma और केएल राहुल बल्लेबाजी करने आए। तो ऐसे में आपको बता दें कि आज केएल राहुल कुछ खास कमाल ना दिखाकर आउट होकर पवेलियन चलते बने। तो इसके बाद Rohit Sharma भी उनतालीस गेंदों में चौवन रनों की शानदार पारी खेली, जिसमें चार चौके और तीन छक्के शामिल थे। तो वहीं इसके बाद Virat Kohli ने भी आज चौवालीस गेंदों में बासठ रनों की शानदार पारी खेली। तो इस Suryakumar Yadav ने भी आज दोस्तों पच्चीस गेंदों में इक्यावन रनों की शानदार नाबाद बेहतरीन पारी खेली। और ऐसे में teamindia ने बीस ओवर में दो विकेट के नुकसान पर एक सौ नवासी रन बनाए। इसके बाद नीदरलैंड की टीम बल्लेबाजी करने उतरी और ऐसे में नीदरलैंड के बल्लेबाज भारतीय टीम के गेंदबाजों के आगे पानी मांगते नजर आए। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसे में नीदरलैंड की टीम ने बीस ओवर में नौ विकेट के नुकसान पर एक सौ उनतालीस रन बनाए और यह मुकाबला नीदरलैंड हार गई। और ऐसे में यह मुकाबला जीतते ही भारतीय टीम को एक बड़ी खुशखबरी मिल चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि teamindia के मुकाबले जीती Points Table में सबसे ऊपर आ चुकी है। जी हां दोस्तों, teamindia ने अब तक जहां पे दो मुकाबले खेले, दोनों मुकाबले में जीत मिली है। और ऐसे में आपको बता दें कि Pakistan की टीम पांचवें नंबर पर आ गई है। तो और ऐसे में भारत का अगला मुकाबला साउथ अफ्रीका के साथ खेला जाने वाला है। और ऐसे में साउथ अफ्रीका की टीम भारतीय टीम की शानदार बल्लेबाजी और गेंदबाजी को देखकर कांप चुकी है। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि teamindia साउथ अफ्रीका को हरा पाएगी या फिर नहीं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।